Welcome to the channel Gyapan Academy. यह वीडियो बहुत ही धुआंधार रहेगा क्योंकि इस वीडियो में economics का पूरा निचोड़ रखे हैं हम, पूरा economics के मल्टीपल चॉइस का निचोड़, यानी कि इसी में से मल्टीपल चॉइस रहेगा। अगर economics में आप क्वेश्चन देखने को मिलेगा तो सिर्फ इसी वीडियो से देखने को मिलेगा, क्योंकि ये वीडियो काफी स्ट्रगल संघर्ष के बाद से बनाया गया है, पूरे economics का निचोड़ रखा गया है। तो प्लीज इस वीडियो को पूरा से पूरा शेयर कीजिए आपसे जितना हो सके, ठीक है, क्योंकि इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा और इसके बाद से जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा वो भी काफी इंपॉर्टेंट रहेगा और पूरे बुक का निचोड़ रहेगा। तो चलिए हम लोग मल्टीपल चॉइस का क्वेश्चन देखते हैं।
तो आज के इस economics के पहला क्वेश्चन देखेंगे। इस क्वेश्चन को डीपली समझते जाइए क्योंकि क्वेश्चन आपको दिखेगा एक, लेकिन इसके बारे में आप गौर से सुनिएगा और समझिएगा कि हम क्या बता रहे हैं। इससे बहुत सारे मल्टीपल चॉइस अलग अलग प्रकार के बनेंगे। यहाँ देखिए, पहला क्वेश्चन है, जिस देश का राष्ट्रीय आय यहाँ अधिक होता है वह देश होता है, तो वह किस प्रकार का देश होता है आप बता सकते हैं? तो वो देश को कहते हैं विकसित देश। देखिए, जिसका राष्ट्रीय आय काफ़ी अधिक होता है, जो देश अमीर होता है वो क्या होता है, विकसित होता है। और जिसके राष्ट्रीय आय कम होता है, यानी थोड़ा सा अगर देखा जाए तो मध्यम वर्गीय होगा, थोड़ा सा जो देश गरीब होता है, ठीक है, उसे हम लोग विकासशील देश कहते हैं। अमेरिका एक विकसित देश है क्योंकि उसका राष्ट्रीय आय बहुत अधिक है, ठीक है, लेकिन अपना जो भारत है वो विकासशील है, यानी विकास कर रहा है, क्योंकि इसको, इस अर्थव्यवस्था को खराब करने में सबसे बड़ा हाथ अंग्रेजों का था, ठीक है, उन्होंने आ करके और पूरे इंडिया को लूट लिया। क्वेश्चन नंबर दो है, भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? तो मिश्रित है। देखिए, अर्थव्यवस्था पहले तीन प्रकार के होते हैं, ध्यान से समझिएगा। पहला होता है, अगर हम देखें तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, ठीक है, दूसरा होता है समाजवादी अर्थव्यवस्था और तीसरा होता है मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो इंडिया का जो अर्थव्यवस्था है, ठीक है, ये मिश्रित अर्थव्यवस्था है। अब हम बता रहे हैं तीनों के बारे में। देखिए, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का मतलब हुआ जो भी आपके देश में उत्पादन हो रहा है, ठीक है, जो भी पैसा से कमाई हो रहा है, उस पर किसी एक आदमी यानी निजी संपत्ति का बोध कराता है, यानी एक आदमी का अधिकार हो, ठीक है, निजी आदमी का अधिकार हो, उसे पूंजीपति यानी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं। समाजवादी किसे कहते हैं? यानी कि आपके देश के उत्पादन का जो भी साधन हो रहा है, जो भी आपके देश का कमाई हो रहा है, उस पर अधिकार अगर सिर्फ समाज का है, ठीक है, तो उसे समाजवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं। लेकिन अगर आपके देश के प्रॉपर्टी पर अधिकार समाज का भी हो और सरकार आपका भी हो, यानी निजी का भी हो, यानी दोनों का अधिकार हो, पूंजीवादी का भी और समाजवादी दोनों का अधिकार हो, तो इसे मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। जैसे कि अमेरिका जो है या ब्रिटेन है, यह एक प्रकार का पूंजीवादी है, ठीक है, वहां पे अगर आप जो भी बिजनेस कीजिएगा उस संपत्ति पर आपको अधिकार पूरा अपना रहेगा। आप अगर सरकार को टैक्स देना चाहते हैं तो दीजिए, नहीं तो मत दीजिए, उसके लिए कोई दबाव नहीं है। लेकिन अगर समाजवादी अर्थव्यवस्था है तो उसमें पूरा का पूरा आपके संपत्ति पर अधिकार है तो समाज का रहेगा। जैसे चाइना में कोई किसी का पर्सनल कोई संपत्ति नहीं है, सब गवर्नमेंट का अधिकार है। लेकिन वही इंडिया में है तो कोई कोई चीज़ मेरा भी है, ठीक है, और कुछ चीज़ें सरकार की भी है, उस पर भी अधिकार है। जैसे कि आपका घर का ज़मीन है, जब तक आप उसे पैसा देके किसी को खरीद सकते हैं और खरीदने के बाद जब चाहे तो उस समय आपका वो संपत्ति हो गया, ठीक है, यानी स्वयं का हो गया। लेकिन जब भी वहां से रोड निकालने की कोशिश करेगा सरकार तो वहां निकाल सकता है, उस समय वो सरकार के अधिकार में यानी समाज के अधिकार में हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि मिश्रित अर्थव्यवस्था में दोनों व्यवस्था आ जाएगा, समझ में आया होगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं तीन नंबर क्वेश्चन, कृषि प्राथमिक क्षेत्र है, उद्योग द्वितीय क्षेत्र है और सेवा तृतीय क्षेत्र है। ये क्षेत्र क्या होता है? तो देखिए अर्थव्यवस्था के तीन गो क्षेत्र रखा गया। अच्छा एक बात बताइए कि सबसे पहले इंसान जब यहाँ से देश आज़ाद हुआ यानी अंग्रेज चले गए, उसके बाद से देश की आर्थिक स्थिति काफ़ी खराब हो गई। और जब हमारे देश की आर्थिक स्थिति खराब हो गई तो कमाई का तीन गो तरीका आया, यानी लोग कैसे कमाएंगे। या तो आप कृषि कीजिए, खेती कीजिए, जो भी आप करना है, माने कृषि से संबंधित जो भी काम कर रहे हैं उससे अगर आप पैसा कमा रहे हैं, जैसे मान लीजिए गाजर मूली आप उपजा रहे हैं, उससे उपजा हुआ हर एक चीज़ को आप मार्केट में बेच रहे हैं, तो आप प्राकृतिक से ही तो प्राप्त कर रहे हैं, ठीक है। तो पहला कमाई का सबसे पहला स्रोत वही है, वहीं से आया। अब मान लीजिए कि आपने गेहूं उपजाया, ठीक है, तो वो प्राथमिक सोर्स हुआ क्योंकि प्राकृतिक द्वारा आया है। उस गेहूं को आप मशीन में ले जाके मतलब दुकानदार को बेच दिए और दुकानदार क्या किया कि उसको पीस रहा है। जब वो आटा पीस दिया यानी कि गेहूं को पीस करके आटा बना दिया, ठीक है, और तब उसे बेचेगा तो वहां उसको बोलेंगे उद्योग, यानी एक फैक्ट्री में गेहूं गया और फैक्ट्री से जो चीज उत्पादन होगा और उत्पादन से जो कमाई होगा वो द्वितीय क्षेत्र में होगा, ठीक है। तृतीय क्षेत्र क्या है, इसे सेवा क्षेत्र कहते हैं। अब देखिए वो क्या करेगा, अब मान लीजिए कि जो भी आटा बना, आटा को दूसरे जगह अगर भेजना हो तो एक गाड़ी की जरूरत होगी। गाड़ी वाला क्या करेगा, पैसा लेगा और वहां से बोरी उठा के अपने गाड़ी में रखेगा और वो क्या करेगा, ले जाके दूसरे जगह पहुंचा दिया। तो देखिए वो गाड़ी वाला कैसे कमाया, आपका सेवा किया, जाहिर सी बात है कि आपका सेवा किया। ऐसा थोड़ी है कि आपने उसको दस रुपया किराया दिया तो उसके बदले में आपको वो गाड़ी ही दे दिया, नहीं, वो सिर्फ आपकी सेवा किया, ठीक है। तो यही इसको तृतीय क्षेत्र या सेवा क्षेत्र भी कहते हैं। अब मान लीजिए कि आप जाते हैं कहीं भी मार्केट में, ठीक है, तो ऑटो वाले को पाँच रुपये किराया देते हैं तो क्या करता है, आपका सेवा करता है, ठीक है। बैंक क्या करता है, आप जाते हैं बैंक में, ठीक है, तो बैंक में आप पैसा जमा कराते हैं तो आपको सेवा देते हैं, ये नहीं कि उसके बदले में कुछ देते हैं, आपको सेवा देते हैं, आपका सर्विस अच्छा देते हैं। वैसे ही मान लीजिए आप बताया आपको ऑटो वाले को दीजिएगा पाँच रुपये किराया, तो क्या करेगा, आपको सेवा देगा। ऐसा तो नहीं है कि पाँच रुपये दिया तो आपको ऑटो ही उठा के दे देगा, ठीक है। तो जो सेवा देगा उसे तृतीय क्षेत्र कहते हैं। कंपनी का जितना भी चीज़ निकलेगा उसे द्वितीय क्षेत्र कहते हैं। और कृषि द्वारा जो भी उत्पादित चीज़ होगा उसे प्राथमिक क्षेत्र कहते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, भारत में योजना आयोग का गठन कब हुआ? यहाँ पे अठारह नहीं होगा, पंद्रह मार्च को हुआ, पंद्रह मार्च 1950 को, ठीक है, योजना आयोग का गठन हुआ। अब बताइए योजना आयोग होता क्या है, तो आपको बता दें, देखिए अपने देश की अर्थव्यवस्था काफी खराब था जब इसको अंग्रेज पूर्ण रूप से लूट करके चले गए, ठीक है। तो जब हमारा देश आजाद हुआ उसके बाद से संविधान बना, संविधान बनने के बाद से देखा गया कि आखिरकार अपने देश की कमाई कैसे बढ़ेगी, कुछ नियम लगाया जाए, ठीक है। तो योजना आयोग ने ही नियम सब बनाए कि देश की कमाई कैसे बढ़ेगी। उसने एक नियम दिया जिसे हम लोग पंचवर्षीय योजना कहते हैं, ठीक है। यानी कि आप देखिएगा इलेक्शन होता है तो पाँच साल का होता है, यानी पाँच साल इसलिए रखा गया ताकि पाँच साल में अपने देश के लिए आप क्या सुधार करते हैं वो दिखाइए। तो ये योजना आयोग के तहत ही पंचवर्षीय योजना बनाया गया है, ठीक है, ताकि ये पूरा का पूरा पाँच साल में अपने देश का डेवलप देखा जाएगा, नहीं तो फिर सरकार बदल जाएगी। ये योजना आयोग क्या है, कब इसका स्थापना हुआ है, गठन हुआ है, तो पंद्रह मार्च लिखिएगा 1950। आप इसको नोट करते चलिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, किस देश का विकास स्तर की आधार पर निर्धारित, यहाँ थोड़ा सा क्वेश्चन गड़बड़ हो गया है, ठीक है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, फूट डालो और शासन करो की नीति किसने अपनाई, तो अंग्रेजों ने। ये क्या करते थे, दो आदमी दोस्त हैं, उन दोनों के बीच में दोस्ती के बीच में दरार उत्पन्न कर देते थे, कुछ कुछ बात उससे कह के और कुछ इससे बात करके, यानी फूट डालो और शासन करो। अब बाद में दोनों पर अधिकार कर लेते थे, तो यही हो जाएगा, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो का ये नीति अपनाया है। अगला क्वेश्चन है, भारत अथवा बिहार में जीवन का मुख्य साधन क्या है? तो आपको पता होना चाहिए कि भारत अथवा बिहार में जीवन सबसे डिपेंड होता है किस पर, कृषि पर। देखिए भारत भी पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा जीवित किस पर रहते हैं, तो यहाँ तो उतना फैक्ट्री तो है नहीं, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा अपना भारत हो तो वो भी कृषि पर था। अगर बिहार भी पूछे कि सबसे ज़्यादा किस पर डिपेंड रहता है, तो खेती करके यानी कृषि करके ही सबसे ज़्यादा अपना जीवन बिताता है। पहली पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या का था, यानी कि आपको बता दें कि सबसे पहले जब इलेक्शन हुआ था तो पाँच साल का इलेक्शन होता है, ठीक है, पाँच साल में आप देश को कितना डेवलप किए, तो सबसे पहले उन्नीस सौ इक्यावन में, देखिए 1950 में तो संविधान बना, ठीक है, तो संविधान बनते बनते कुछ लोग सोचेंगे उसके बाद ना देश को चलाने का उपाय हो जाएगा, तो पचास में बना, इक्यावन में यानी कि उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के और उन्नीस सौ छप्पन तक आप देख लीजिएगा पाँच साल हो जाएगा, ठीक है। ये पहला पंचवर्षीय योजना शुरू किया गया था। इसके पदेन अध्यक्ष कौन थे, तो जवाहरलाल नेहरू थे। अब आप पूछिएगा सर ये पदेन क्या होता है, तो देखिए स्पेशली रूप से ये अध्यक्ष नहीं थे। पदेन मतलब ये तो पहले उस समय के देखा जाए तो पूर्ण रूप से ये अध्यक्ष नहीं माने जाएंगे, ठीक है, ये दूसरे पद पर कार्य कर रहे हैं और इसका भी देखरेख करना था, इसीलिए इनको पदेन अध्यक्ष बोला जाता है। अगला देखिए, अब यहाँ पे राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? देखिए उन्नीस सौ बावन में, इक्यावन में हुआ था। आपको बताया था कि इक्यावन में यहाँ पे देखिए पचास में योजना आयोग का गठन हुआ और पहली पंचवर्षीय योजना इक्यावन में लगा, ठीक है। पाँच साल के लिए नेता लोग आ गए और अपना डेवलप जो भी करना होगा करेंगे। अब देखिए पाँच साल में जितना भी विकास होगा इसका पूरा का पूरा लेखा जोखा यानी कि पूरा का पूरा हिसाब चेक करने कौन जाएगा, तो वही इसीलिए इस काउंसिल को बनाया गया, यानी कि इस परिषद को बनाया गया जिसका नाम है राष्ट्रीय विकास परिषद। यानी राष्ट्र आपका कितना विकास कर रहा है उसके बारे में पूरा पता करने के लिए राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। इक्यावन में शुरू हो गया, अब बावन में एक साल के बाद इसका गठन हो गया। अब देखिए नरेगा एक राष्ट्रीय स्तर का कार्यक्रम है, ठीक है। मजदूरों को साल में कितने दिनों का रोजगार की व्यवस्था करता है, तो देखिए जो मनरेगा नहीं, सॉरी अभी मनरेगा भी चल रहा है इसीलिए मनरेगा निकल जा रहा है। जो नरेगा है, ठीक है, नरेगा में मजदूरों को कुछ दिन के लिए रोजगार दिया जाता है, लगभग सौ दिनों के लिए इनको रोजगार दिया जाता है। अगर कोई बेरोजगार मजदूर है तो उनको सौ दिन के लिए रोजगार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था की अर्थव्यवस्था आजीविका अर्जन की एक प्रणाली है, यह कथन किसका है? तो ब्राउन क्रेन्स का यह कथन है, याद रखिएगा। बिहार के पिछड़ेपन का कारण क्या रहा होगा बाबू? तो आपको पता होना चाहिए कि जनसंख्या में वृद्धि ये भी हो सकता है, सूखा के कारण भी बिहार पीछे रह गया और बाढ़ के प्रकोप के कारण भी बिहार पीछे रह गया। अगर तीनों ऑप्शन हो तो इसमें से आप क्या कीजिएगा, तीनों में सभी मार दीजिएगा। देखिए जनसंख्या में वृद्धि इसलिए है क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या ही कंट्रोल नहीं होता है, ठीक है। यहाँ हम लोग economics प्लानिंग नहीं, सबसे ज़्यादा फैमिली प्लानिंग करते हैं, ठीक है। मैट्रिक के बाद से ही प्लानिंग करना शुरू कर देते हैं, आप लोग देखे भी होंगे, ठीक है, बीता होगा अपने ऊपर कभी। देखिए अगला क्वेश्चन है, वर्तमान समय में आर्थिक विकास में किस क्षेत्र का योगदान है? तो सेवा क्षेत्र का। आपको बता दें कि तीन गो क्षेत्र बताए थे, प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय। तृतीय को सेवा क्षेत्र ही बोलते हैं। तो अभी देखा जाए तो खेती करने से फायदा नहीं है, प्राथमिक क्षेत्र से कोई फायदा नहीं है। अगर आप बिजनेस भी कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें आपको पहले लगाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप सेवा दे रहे हैं कहीं जा करके, ठीक है, तो आपको सिर्फ मेहनत करना है और वहां से आप बहुत काम कर सकते हैं। जैसे कि बैंक कर रहा है, ठीक है, बैंक सेवा क्षेत्र में आएगा, वो सिर्फ सेवा दे रहा है, लेकिन देखिए लाखों लाखों का उसमें इन्वेस्टमेंट खुद से लोग करते हैं। तो अभी सबसे ज़्यादा बेनिफिट सेवा क्षेत्र से हो रहा है, अभी अपना देश इसी वजह से विकास कर रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में विकास की नीति कौन सी संस्था बनाती है? तो नीति आयोग बनाती है। अब देखिए जो हम आपको योजना आयोग बनाए बताए थे 1950 में, जो था 15 मार्च 1950 में, ठीक है, उसको भंग कर दिया गया। नरेंद्र मोदी का जैसे ही उनका शासन आया, ठीक है, अपने भारत के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उन्होंने इस व्यवस्था को भंग कर दिया जो इतना दिन से चला आ रहा था। और उसके जगह पर एक आयोग का गठन हुआ जिसका नाम नीति आयोग है। 2015 में इसका गठन हुआ, 14 में वो तो आए ही और 15 में इसका गठन कर दिए, ठीक है, सब कुछ कैंसिल पुराना करके।
योजना आयोग और नीति आयोग के विकास परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री होते हैं। आपको बताए थे कि उस समय देश का कर्ता धर्ता तो प्रधानमंत्री होते हैं ना, और अभी भी लगभग देखा जाए, ठीक है, तो नीति आयोग को भी कर्ता धर्ता कौन है? प्रधानमंत्री ही हैं। अब देखिए बारहवीं पंचवर्षीय पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या है? तो 2012 से 17 तक रहा। अब आपके दिमाग में ये ख्याल नहीं आना चाहिए कि जब 15 में पंचवर्षीय योजना खत्म हो गया, ठीक है, योजना है, तो ये 17 तक क्यों? आप बताइए, कोई इलेक्शन अगर कोई व्यक्ति 12 में जीत रहा है, ठीक है, तो वो चाहे कोई नियम लग रहा है तो पाँच साल तक नियम है तो पाँच साल तक रहेगा ना, भले इसको पंद्रह में कंप्लीट करके हटा दिया गया है, ठीक है, लेकिन ये अवधि पूरा, अवधि माने होता है समय, समय पूरा होने के बाद ही वो हटा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम मानव विकास रिपोर्ट किसके निर्देशन पर तैयार की गई? तो याद रखिए प्रथम जो मानव विकास रिपोर्ट की मानव कितना डेवलप कर रहा है, ठीक है, ह्यूमन डेवलप रिपोर्ट जो होता है, ठीक है, तो यहाँ पे महबूब उल हक, याद रखिएगा महबूब उल हक ने तैयार की। बीमारू राज्य है तो कौन कौन है? बिहार है, मध्य प्रदेश है, राजस्थान है, यूपी है। यहाँ पे देखिएगा बीमारू में ही छिपा हुआ है, बी आई से हो जाएगा बिहार, एम से हो जाएगा आपका एम ए से मध्य प्रदेश, और हो जाएगा आर से राजस्थान, यू से उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी, ठीक है, ये बीमारू राज्य में आते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहला मानव विकास रिपोर्ट जारी हुआ 2002 में पहला मानव विकास रिपोर्ट जारी हुआ था। बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं है, ये बात सही है। अप, भले ही अपना पिछड़ा राज्य बिहार है, लेकिन बिहार का विकास नहीं होगा तो भारत का विकास नहीं हो सकता। ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम यानी मिसाइल मैन जिसको कहा जाता है वो बात बोले हैं, तो जाहिर सी बात है ये सही बोले होंगे, लेकिन लोग समझे तब ना। यहाँ देखिए, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सी एस ओ ने बिहार का वर्तमान विकास दर कितना माना है? तो 11.03% माना है। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या उस समय क्या थी? तो यहाँ देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ दस करोड़ अड़तीस लाख चार हजार छः सौ सैंतीस यहाँ पे जनसंख्या 2011 के हिसाब से होगी। अभी फिर जनगणना 21 में होने वाला था, लेकिन लॉकडाउन की वजह से नहीं हुआ, तो मैं भी कहीं 22 जो चल रहा है उसमें हो जाए। अगला देखिए, और वैसे आपको बता दें कि जनगणना 10 साल पर होता है, ठीक है। गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले शहरी लोगों की 2100 कैलोरी मात्रा, ठीक है, और ग्रामीण क्षेत्र में 2400 कैलोरी चाहिए, यानी कि 41.4%, ठीक है, यानी कि शहर में भी गरीब लोग होते हैं और यहाँ पे गांव में भी होते हैं, तो इनको कैलोरी बताया गया है। बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, तो आपको पता होना चाहिए, और किसका कम। तो देखिए पटना जो है बिहार में डेवलप एक सिटी है, ठीक है, तो पटना का प्रति व्यक्ति आय कम है। आपको पता होना चाहिए कि किसी भी देश या राज्य का अगर आंकड़ा निकालना हो कि कौन राज्य गरीब है और कौन राज्य अमीर है, तो उसके प्रति व्यक्ति आय, प्रति मतलब एक आदमी की कमाई निकाल लो पूरा, ठीक है, उससे पता चल जाएगा और उस हिसाब से अनुपात में निकाल लिया जाता है कि पूरा देश कितना लगभग कमाता होगा, ठीक है। तो पटना के आर्थिक आय प्रति व्यक्ति आय अच्छा है, और जो जी, एक जिला है शिवहर, ठीक है, इसका प्रति व्यक्ति आय काफ़ी कम है, यानी कि बहुत पिछड़ा हुआ जिला है बिहार में। यहाँ अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? तो भारत में गोवा का सर्वाधिक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए जनसंख्या बहुत कम है गोवा में, क्योंकि वहाँ गोवा में तो दो ही जिले हैं, ठीक है, और वैसे भी विजिटिंग प्लेस है, लोग जाते हैं घूमते हैं, तो वहाँ लोगों का अच्छा खासा इनकम होता है। इसीलिए अगर राज्य का बात करें कि पूरे भारत में कौन से राज्य का प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है, तो गोवा का है। अगर बिहार का बात करें कि किस जगह का प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है, तो वो हो जाएगा पटना का अधिक है और शिवहर का कम है। अब देखिए राष्ट्रीय आय बराबर क्या होता है, तो ऑप्शन में अगर उपभोग और विनिमय होगा ना, सॉरी विनिमय होगा, विनिमय दिया होगा तो आप उसको सही मार लीजिएगा, विनिमय लिखा है। भारत के, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन कौन करता है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, जो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, ये उसका आकलन करता है, ठीक है। इसका स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन, आप याद करते चलिएगा क्योंकि बोले हैं कि एक क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन होता है। यहाँ देखिए, भारत में सबसे पहले राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया और कब किया? तो भारत में सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्रीय आय का आकलन किया। कब किया? तो अठारह सौ छाछठ, सॉरी अड़सठ में किया है, 1868 में किया है। और उन्होंने बताया है कि अपने भारत में प्रति व्यक्ति आय मात्र बीस रुपया है, यानी कि एक आदमी की कमाई बीस रुपया है, इसलिए तो अपना भारत पीछे है, ठीक है। राष्ट्रीय आय समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? ठीक है, तो प्रोफेसर पीसी महालनोबिस के अध्यक्षता में हुआ था। ये रट लीजिएगा एकदम, क्योंकि पूरा ये बुक का निचोड़ है economics का। अगला क्वेश्चन है, विश्व विकास परिषद 2005 में भारत में प्रति व्यक्ति आय क्या थी? प्रति व्यक्ति आय था यानी 720 डॉलर था, ठीक है, 2005 के अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आय का सृजन करता है उत्पादन क्रियाओं द्वारा राष्ट्रीय आय का सृजन होता है। जितना आपके देश में उत्पादन होगा उसी हिसाब से आपका देश डेवलप करेगा। मान लीजिए कि यहाँ कोई कंपनी खुले ही नहीं तो आपका देश कहाँ से विकास करेगा? खेती कीजिएगा फिर अपने देश में ही रहेगा, सब खेती खाइएगा यहीं पे, ख़त्म यहीं पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे उत्पादन गणना पद्धति का प्रयोग सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? तो सबसे पहले ब्रिटेन में हुआ था। बहुत चालाक था सब अंग्रेज, ठीक है, सबसे पहले ये लोग उत्पादन गणना किया।
श्रम का पारिश्रमिक मजदूरी और पूंजी का पारिश्रमिक कौन होता है? लाभ, और भूमि का पारिश्रमिक लगान होता है। पारिश्रमिक का मतलब परिश्रम के बाद जो दिया जाता है, तो जो मेहनत करेगा तो मजदूरी दिया जाएगा, पूंजी वाले लाभ कमाएंगे, भूमि वाले लाभ कमाते हैं लेकिन उनको लगान भी देना पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, आय तथा उपभोग के अंतर को क्या कहते हैं? तो बचत कहते हैं। आपको पता होना चाहिए आय मतलब होता है कमाई, कितना कमा रहे हैं, उपभोग माने कितना खर्चा कर रहे हैं। तो मान लीजिए कि पचास रुपया कमाएं, ठीक है, और उसमें से आपने तीस रुपये उपभोग कर दिया यानी खर्च कर दिया, तो जो बचा वो बचत ही ना कहलाएगा, ठीक है। अगला देखिए, समावेशी आर्थिक व्यवस्था है, यहाँ पे समाज के गरीब पिछड़ा वर्ग का विकास, ठीक है, संतुलित विकास, ये जितना भी है वो क्या है? समावेशी है। समावेशी का मतलब होता है समान, सबका विकास होना चाहिए, यानी कि समाज के जितने भी गरीब और पिछड़े लोग हैं अगर उनका विकास हो रहा है, सबका विकास बराबर हो रहा है, ठीक है, बराबर उसे, तो उसे समावेशी आर्थिक विकास कहते हैं, ठीक है। तीसा का भयानक आर्थिक मंदी से उबारने के लिए किसने सुझाव दिया और कब? तो प्रोफेसर केस ने दिया था उन्नीस सौ उनतीस से लेकर के उन्नीस सौ तैंतीस में ये बहुत भारी आर्थिक मंदी आई थी, इसको सुधारने का उपाय प्रोफेसर केस ने दिया था। अगला क्वेश्चन है, poverty and un British rule in India किसकी रचना है? तो प्रोफेसर केन्स की ही है। केन्स याद रखिए, केस नहीं केन्स। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के नागरिकों का जीवन स्तर, किस राज्य के नागरिकों का जीवन स्तर निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? तो सकल घरेलू उत्पाद पर, यानी कि जीडीपी, यानी कि किसी राज्य का नागरिक जो भी है, किसी राज्य के नागरिकों का जीवन स्तर किस पर डिपेंड करता है? तो सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी पर निर्भर करता है। कुछ मिस्टेक हो जा रहा है, थोड़ा सा दिक्कत है। गरीबी के दुष्चक्र की भावना को किसने बताया था? तो याद रखिएगा रेगर मार्क्स ने बताया था, रेगनर मार्क्स ने। राष्ट्रीय आय का क्या अर्थ है? तो राष्ट्रीय आय का मतलब होता है उत्पादन के साधनों की आय। आपके देश में जो भी उत्पादन किया जा रहा है सामान, ठीक है, उसके साधन, उससे जो भी कमाई होगा वही आपके देश का राष्ट्रीय आय कहलाएगा, ठीक है। डब्ल्यू टी ओ यानी कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई? तो उन्नीस सौ पंचानवे में की गई है, ये याद रखिएगा। भारत में वित्तीय वर्ष कब से कब तक होता है? तो एक अप्रैल से लेके और इकतीस मार्च तक होता है। और एक और एक और बात आपको बता दें, वित्त का मतलब होता है कर्ज, ठीक है, कर्ज लेना यानी कर्ज को हम लोग वित्त कहते हैं, जिसको हम लोग एक तरह से लोन भी कह सकते हैं। साख का संबंध किससे है? तो साख का संबंध किससे है बाबू? विश्वास से है, क्योंकि पहले चलता था सिक्का, राजा महाराज के जमाने सोने का सिक्का, तो देखिए वो विश्वास का पात्र उसको हम लोग नहीं कह सकते हैं, क्योंकि मान लीजिए कि सोने का एक रुपये का सिक्का, अगर एक रुपया बंद भी हो जाएगा तो वो सिक्का सोने के भाव में बिक जाएगा। लेकिन आज जो साख चल रहा है, जो नोट वगैरह चल रहा है, चेक, अगर मान लीजिए कि आज 500 का नोट बंद हो गया है, ठीक है, तो कोई उसे पूछ रहा है? नहीं पूछ रहा है। लेकिन वही अगर एक रुपये का सोना का सिक्का बंद हो जाए फिर भी लोग कहीं गिरेगा तो उठा लें, क्योंकि वो सोना है। तो आजकल जो भी नोट चल रहा है वो सिर्फ विश्वास पर चल रहा है। देखना उस पर लिखा रहता है मैं धारक को पाँच सौ रुपये देने का वादा करता हूँ, ऐसा कुछ लिखा रहता है। तो वो सिर्फ एक विश्वास पर ही उसको हम लोग, उस कागज को हम लोग पाँच सौ रुपये कहते हैं, ठीक है। तो विश्वास है साख। विधि ग्राह्य मुद्रा किसे कहते हैं? तो नोट और सिक्कों को विधि ग्राह्य मुद्रा कहते हैं। ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये भी भी आई लिख लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अगला देखिए, हमारे देश में किस मुद्रा को वैधानिक मान्यता प्राप्त है? तो पत्र मुद्रा को आप देख सकते हैं कभी वैधानिक मत उसको मान्यता प्राप्त है, पत्र मुद्रा जो नोट है, ठीक है, या फिर आप देख सकते हैं ये चेक वगैरह भी कह सकते हैं। मुद्रा का प्राथमिक कार्य क्या है? तो देखिए मुद्रा का पहला कार्य है, पहले क्या होता था कि वस्तु विनिमय होता था। वस्तु विनिमय का मतलब क्या होता है कि एगो वस्तु दीजिए और ओकरा बदला में दोसर वस्तु लीजिए, ठीक है। तो इससे काफ़ी नुकसान भी होता था। कैसे? मान लीजिए कि किसी के पास मान लीजिए कि एक बकरी है, ठीक है, उसको भूख लगा है तो क्या करेगा, अपना बकरी देगा और उसके बदले में चावल वगैरह जो लेगा। अब बताइए कि मान लीजिए कि दस किलो की बकरी है, ठीक है, आ एक किलो आपको चावल लेना है तो काट कर तो नहीं दीजिएगा ना, इससे क्या होगा कि आपके वस्तु को नष्ट होने की भी संभावना आती है। तो वस्तु विनिमय यही परेशानी होती है कि वस्तु नष्ट भी हो जाता था, ठीक है। मान लीजिए कि बड़ी सी एक गाय है और उसको दे करके आपको दूध किससे लेना है या किस कोई और सामान लेना है या चावल लेना है, तो क्या कीजिएगा, एक किलो के बदले तो एक किलो देना है, माने वजन बराबर होना चाहिए, तो एक गाय के बदले एक किलो चावल लीजिएगा। इस हिसाब से अगर देखा जाए, ठीक है, तो मान लीजिए कि अगर किसी के पास सोना है तो ठीक है, एक किलो सोना के बदले एक किलो चावल देना पड़ेगा, तो नुकसान तो है ना, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा बाद में जब पैसा आए ना मुद्रा, तो इसका सबसे पहला कार्य है कि पैसा, बाद में पैसा आए तो फिक्स होएगा कि किसका रेट कितना है, ठीक है। तो सबसे पहले विनिमय के माध्यम को चेंज किया, पैसा दीजिए और सामान लीजिए। उसके बाद से मूल्य का मापन, ठीक है, मूल्य का मापन किया कि किसका कीम, कितना कीमत लगेगा, और मूल्य का संचयन, ठीक है, और कैसा किस तरह इकट्ठा होगा, ठीक है, संचयन होगा। यानी कि मुद्रा के गुण आपको पता है, विनिमय हो गया, मापन, संचय और भुगतान भी होता है, चार गो होता है। विनिमय का है चार काम महान, आपको बताए भी थे लेसन में, आप देख लीजिएगा या फिर इसमें भी समझ जाए। मुद्रा का वैधानिक परिभाषा किसने दी? प्रोफेसर नैप ने दी है। साख का प्रयोग कहाँ होता है? तो उपभोग के लिए या विनिमय के लिए, दोनों के लिए साख का प्रयोग होता है। कुछ ले रहे हैं या दे रहे हैं तो भी यहाँ पैसा का आप यूज करते हैं। मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है। मुद्रा की यह परिभाषा किसने दी? तो याद रखिएगा हॉर्टले बिटर्स ने, ठीक है, विदर्स ने। मुद्रा का प्राचीन रूप क्या है? तो मुद्रा का प्राचीन रूप वस्तु मुद्रा है। पहले वस्तु को ही लोग पैसा समझते थे, एक वस्तु दीजिए तभी दूसरा वस्तु मिलेगा। ये भी V V I question है, कई बार पूछा गया है, ठीक है।
मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों ओर अर्थविज्ञान चक्कर लगाता है। यह कथन किसने कहा कि अर्थविज्ञान चक्कर लगाता है? तो प्रोफेसर मार्शल ने कहा। यह भी इंपॉर्टेंट है। एक रुपए का नोट किसने जारी किया? केंद्र सरकार द्वारा यह जारी हुआ है। देखिएगा आप, बैंक का किसी का नाम मत मार दीजिएगा, ठीक है। यहाँ देखिए, रूस की मुद्रा क्या है? तो रूस की मुद्रा क्या है? रूबल है। रूस से रूस और रूस से रूबल याद रखिए। एटीएम का अर्थ क्या होता है? तो स्वचालित टेलर मशीन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा कि आधुनिक विकास में उद्योग मुद्रा रूपी वस्त्र धारण किए हुए हैं? तो ये पीगू ने कहा है। भारत का पहला एटीएम किस बैंक ने स्थापित किया? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, एसबीआई जिसको हम लोग कहते हैं। प्लास्टिक मुद्रा क्या है? तो आप देखिएगा, ये भी प्लास्टिक, एटीएम ही तो एक प्रकार का पैसा ही ना है, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं कि जाते हैं कहीं पे बैंक में और वहाँ जितना रुपया एटीएम डालते हैं अपने एटीएम में, ठीक है, एटीएम मशीन में, उसके बाद से पैसा निकालते हैं। तो एटीएम एक प्रकार का मुद्रा ही हुआ, ठीक है, प्लास्टिक का रहता है इसीलिए उसको प्लास्टिक मुद्रा भी कहा जाता है। एटीएम एक प्रकार का प्लास्टिक मुद्रा है। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन काल में किस धातु का मुद्रा का रूप में सर्वाधिक प्रयोग होता है? बताए थे कि पुराने समय में लोग क्या सोना और चांदी के सिक्कों का प्रयोग करते थे, ठीक है। आजकल होता तो एक किलो चावल के बदले कोई एक किलो सोना लेने के लिए तैयार हो जाता है, कंडीशन ही अलग है। देखिए, अमेरिका के मुद्रा को क्या कहते हैं? तो वहाँ के मुद्रा को डॉलर कहते हैं, और अपने यहाँ और पाकिस्तान भी है, यहाँ पे रुपए चलता है, ठीक है। बांग्लादेश की मुद्रा को क्या बोलते हैं? तो ढाका। देखिए, बांग्लादेश की राजधानी है, सॉरी टाका, ठीक है, बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, इसलिए वहां चलता है टाका, ठीक है, तो टक्का चलता है। बांग्लादेश का मुद्रा क्या है? टक्का। मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? पैसा है। आप याद रखिएगा कि मुद्रा जो है, ठीक है, मनुष्य के आर्थिक जीवन के लिए काफी महत्वपूर्ण है, अपने आर्थिक व्यवस्था, अपनी गरीबी को दूर करने के लिए, क्योंकि अगर आपके पास पैसे हैं तो लोग पूछेंगे आप कैसे हैं। मनी इज एवरीथिंग आज के लिए हो चुका है, ठीक है। आधुनिक युग की प्रगति का श्रेय मुद्रा को ही जाता है। बताया ना कि आजकल अगर प्रगति अपना देश कर रहा है, युग कर रहा है, तो सबसे ज्यादा श्रेय वो पैसा का है, मुद्रा का है। ये बात किसने कहा है? तो ये भी बात मार्शल ने ही बोला है, ठीक है, ये हम नहीं बोल रहे हैं। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? तो 1 अप्रैल 1935 में हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, लेसन वाइज है इसीलिए वन टू इधर मिस्टेक हो गया, फिर से वन टू शुरू हो गया है। देखिए, व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में होता है। व्यावसायिक बैंक यानी कि जो व्यापार के लिए पैसा वगैरह देती है, ठीक है। भारत में सहकारिता आंदोलन का आरंभ कब हुआ? तो 1904 में हुआ। ये भी V V I question है, पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिएगा, भारत की वित्तीय राजधानी कहाँ है? तो मुंबई है, ठीक है, यहाँ पे वित्तीय राजधानी है। यहाँ पे देखिए, मैकलेगन समिति, मैकलेगन समिति कब बनाई गई? 1914 में। भारत का केंद्रीय bank reserve bank of India को भारत का केंद्रीय बैंक बोलते हैं, ठीक है। वाणिज्य, वाणिज्यिक बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ। अगला क्वेश्चन है, सहकारिता प्रांतीय सरकारों का हस्तांतरण विषय बन, बनी। यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, ठीक है। सहकारिता प्रांतीय सरकारों का हस्तांतरित विषय बनी, कब बनी? तो 1919 में बनी, ठीक है, 1919 में। अगला क्वेश्चन है, भारत में अभी कार्यरत क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की संख्या कितनी है? उस समय 1990 के आधार पर यह पूछा गया है, तो एक सौ छियानवे है। आप लिख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कृषि को दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने वाली संस्था भूमि विस्तार बैंक, ठीक है, खेती पर ये टैक्स देती है, ऋण देती है, कर्ज देती है, ठीक है, टैक्स नहीं कर्ज देती है। स्वयं सहायता समूह में कितने सदस्य होते हैं? तो 15 से 20 लोग होते हैं। ये क्या करते हैं कि पैसा इकट्ठा करते हैं और वो पैसा इकट्ठा कुछ लोग करके और जिसको ज़रूरत होता है उसको वो पैसा उसमें से निकाल करके दे दिया जाता है। आजकल लोग, महिलाएं भी बहुत सारा इस स्वयं सहायता समूह बनाई हैं। यहाँ देखिए, भारतीय पूंजी बाजार वित्तीय सहायता पर डैश वित्तीय सहायता प्रदान करती है, यानी दीर्घकालीन लंबे समय के लिए ये कर्ज देती है। वित्त मतलब होता है कर्ज देना, ठीक है। तो वित्तीय यानी भारतीय पूंजी बाजार जो है लंबे समय के लिए, दीर्घ समय के लिए क्या कर देती है, वित्त में सहायता करती है। यहाँ देखिए, व्यावसायिक बैंक कितने प्रकार की जमा राशि को स्वीकार करता है? तो चार प्रकार के जमा राशि को स्वीकार करता है, आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला सबसे लोकप्रिय साधन है महाजन। गैर संस्थागत मतलब महाजन। आपके गांव में सेठ वगैरह देखे होंगे जो लोग कर्ज देते हैं, टोपी पहन लेते हैं मुंशी की तरह, और लोग क्या देते हैं, वित्त देते हैं, कर्ज देते हैं। तो वो किसी संस्था से नहीं जुड़े रहते हैं, उनका अपना अलग प्रकार का एक कर्ज होता है जो अलग से हिसाब लगता है उसका ब्याज। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना हुई थी, कब हुई थी? तो उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। भारत में सहकारिता को प्रांतीय विषय बनाया गया कब? उन्नीस सौ उन्नीस में। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के एकीकरण को कहते हैं वैश्वीकरण। वैश्वीकरण आपको बता दें, भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे में वैश्वीकरण हुआ। और एक बार और हम आपको हिस्ट्री के वीडियो में बताए थे वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण, तो एक तरह से देखा जाए तो दोनों का अर्थ सेम ही होगा, ठीक है। यानी मान लीजिए वैश्वीकरण का मतलब क्या हुआ, कोई चीज अमेरिका में बिक रहा है, ठीक है, और वहां पे और एक आदमी के पास कोई यहाँ पे ला दिया, ठीक है, तो वो महंगा सामान बेचेगा। इसीलिए क्या हुआ कि पूरा का पूरा बाजार को मिक्स कर दिएगा, यहाँ का सामान वहाँ बेचिए दूसरे देश में, और दूसरे जगह का सामान यहाँ बेचिए। ये जो पूरा मिलावट हो गया, एक पूरा बाजार का एकीकरण हो गया, सब बाजार एक हो गया, इसी को हम लोग कहते हैं वैश्वीकरण। इससे फ़ायदा भी हुआ, सामान का दाम ज़्यादा नहीं बढ़ता था, सीमित हो गया। नहीं तो मान लीजिए कि आप मार्केट में देखे होंगे, बाजार में कोई एक सब्जी अगर रहता है, ठीक है, अगर एक आदमी के पास है तो उसका भाव बढ़ा देते हैं, लेकिन अगर सबके पास है तो सब कोई कंपटीशन में भाव को कम कर देता है। तो इससे क्या हुआ कि सब सामान का भी दाम क्या हो गया, कम हो गया। अब देखिए, किस अर्थशास्त्री ने उदार आर्थिक नीति का समर्थन किया है? तो एडम स्मिथ ने किया है, अर्थशास्त्री थे, ठीक है, यानी यहाँ पे लिखा है अर्थशास्त्री। अब देखिए, वैश्विक गांव किस युग की अवधारणा है? तो आधुनिक युग की अवधारणा है, ठीक है। व्यापार, भारत सरकार ने नई आर्थिक नीति कब अपनाया? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में, और किसने, किसके द्वारा? तो उस समय आपके देश के कर्ता धर्ता कौन थे? मनमोहन सिंह थे, ठीक है, यानी कि प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह उस समय थे। The great Indian the great Indian middle class को कब प्रकाशित किया गया? एक पुस्तक एक तरह से तो दो हज़ार छह में। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस प्रति वर्ष कब मनाया जाता है? तो पंद्रह मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। भारत में उपभोक्ता के संरक्षण हेतु कौन सा अधिनियम है? तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। उपभोक्ता का मतलब समझते हैं, मान लीजिए कि आप एक दुकानदार के पास गए तो दुकानदार के लिए आप एक उपभोक्ता हैं, उसका सामान खरीद रहे हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा कि उपभोक्ता को बहुत सारे नियम को पालन करना पड़ता है। मान लीजिए आप बाजार में जा रहे हैं सामान खरीदने के लिए, तो सब चीज़ देखिए, उसका लेबल देखिए, जो सामान खरीद रहे हैं एक्सपायरी डेट देखिए, ठीक है, कब वो क्या बोलते हैं, कब वो पैकिंग हुआ है देखिए। अगर कि कोई भी दुकानदार आपको परेशान कर रहा है, ठग दे रहा है, ठीक है, तो उसको आपको अधिकार है उस पर केस करने का। यानी हम लोग क्या है, कोई सामान खरीद रहे हैं तो उपभोक्ता है, तो इनके संरक्षण के लिए एक नियम बनाया गया है, यानी बचाव के लिए कि उपभोक्ता को कोई ठगे नहीं, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, नाइनटीन एटी सिक्स। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन निम्नलिखित में से किस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए किया गया? तो महिलाओं के ऊपर अत्याचार संबंधित शिकायत का निवारण के लिए किया गया, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि पहले महिलाओं पर सबसे ज़्यादा अत्याचार होता था। इसका जीता जागता प्रमाण है, ठीक है, जो कि सती प्रथा। जब किसी के पति मर जाते थे तो उन्हीं के साथ पत्नी को जला दिया जाता था, लेकिन अगर वही पहले पत्नी मर गई तो पति को दूसरा शादी करने का अधिकार था, जो कि ये प्रथा काफ़ी गलत है। अत्याचार हो रहा है महिलाओं पर, इसलिए महिला आयोग का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, ग्राहक हमारी दुकान दुकान में आने वाला सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है, हम हम पर निर्भर नहीं है, हम उन पर निर्भर हैं। किसने कहा? महात्मा गांधी। ये बात सही है कि अगर कोई दुकानदार है तो याद रखिएगा कि कहा जाता है ना कि ग्राहक होता है वो भगवान समान होता है, यानी कि जिस तरह अगर हम ग्राहक हैं, अगर दुकानदार के पास जा रहे हैं तो वो भी तो हम पर डिपेंड है, कोई ग्राहक ही नहीं जाएगा तो बेचेगा कहाँ से, तो इसीलिए दुकानदार भी हम पर डिपेंड रहता है। जागो ग्राहक जागो एक नारा है, ठीक है, उपभोक्ता जागरण का है, ठीक है, उपभोक्ता को जगाने के लिए एक नारा दिया गया था कि कोई आपको ठगे नहीं, जागो ग्राहक जागो। उपभोक्ता इंटरनेशनल इंटरनेशन नेशनल की स्थापना कब हुई? तो 1985 में हुआ था, ठीक है। भारतीय मानक भारतीय मानक संस्था संस्थान की स्थापना की गई 1947 में। संख्यान लिखा है, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। अगला देखिए, भारत में उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, तो 24 दिसंबर को उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है, ठीक है, ग्राहकों के लिए, हम ग्राहकों के लिए। उपभोक्ता को सामान खरीदने के समय किस मार्क को देखना चाहिए? तो बताए थे ना आपको, यहाँ पे लिखे हम एक मार्क, बुक मार्क्स और हॉल मार्क्स को देखना चाहिए। यही चला कि कोई भी सामान खरीदे, दवा खरीदे, उस पर सब चीज़ एक्सपायरी डेट वगैरह आप देख लीजिएगा। सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो वैधानिक अधिकार है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस वर्ष उपभोक्ता के अधिकार एवं सुरक्षा के लिए सिद्धांत निर्धारित किया? तो 1985 में किया, और कहाँ पे? तो अमेरिका ने किया था उपभोक्ता की सुरक्षा के लिए, ठीक है। भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम पारित हुआ तो सबसे पहले उन्नीस सौ तिरानवे में पारित हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ? तो 2005 में पारित हुआ था। मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष होते हैं, देखिए मानव अधिकार का जो भी अध्यक्ष होते हैं, ठीक है, तो सर्वोच्च न्याय के अवकाश प्राप्त प्रधान न्यायाधीश होते हैं, ठीक है, जो ऑर्डर ऑर्डर करता रहता है लोग, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि पूरा का पूरा वीडियो आपको समझ में आया होगा।
तो था ना वीडियो शानदार, तो प्लीज अपने दोस्तों में शेयर कीजिए बार बार, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है और आपके साथ जो पढ़ने वाले फ्रेंड है उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसे ही धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।